This is Gopal sir and welcome to Edu Boosters. आज हम लोग डिस्कस करेंगे बेटा disease symptoms, prevention, control और ट्रीटमेंट के बारे में। जो डायरिया disease होती है, डायरियासिस या जिसको क्या बोला जाता है giardiasis, उसके बारे में जरा हम स्टडी करेंगे। ये होता किससे है? जियार्डिया से होता है। और इसकी जो लाइफ साइकिल का डायग्राम है ये हमने आपको दे दिया, तो आप उस लाइफ साइकिल के डायग्राम को देखें और उसके पहले आपको नोट्स मिल गया होगा, वो नोट्स को कंप्लीट करें। Then हम आएंगे इसके क्या disease की तरफ। जो disease है जियार्डिया स्पेशली क्या करता है, ये एक प्रोटोजोन पैरासाइट है। कैसा है? प्रोटोजोन पैरासाइट है, यूनिसेलुलर होगा और यहाँ न्यूक्लियस बाइन्यूक्लिएटेड आप कह सकते हो, तो दो न्यूक्लियस देखा जा रहा है। And it causes intestinal disorder, ये इंटेस्टाइन में बीमारी को पैदा करता है, जहां पे होता क्या है जिसको बोला जाता है giardiasis या डायरिया। ये ध्यान देना बेटा, इस disease को क्या बोला गया, giardiasis या डायरिया बोला जा रहा है। इस डायरिया के केस में हमने पहले ही बता दिया, loose motion, vomit, headache, appetite यानी भूख प्यास लगना, ये सारी, अरे सॉरी भूख नहीं, भूख का क्या लगना, प्यास बढ़ जाना, ये सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती हैं। तो जो Symptoms है, जरा Symptoms की तरफ चलेंगे। There are following symptoms, that is, यहाँ पे कुछ Symptoms दिए गए हैं और बहुत सारे Symptoms आप जनरली देखते होगे। अगर नहीं देखे हो ना तो किसी को गंदा पानी अपने घर पे पिला के देख लो, खुद ही पता लग जाएगा सिम्टम। तो चलते हैं इधर सिम्टम देखने की तरफ। क्या है बेटा, फर्स्ट पे आता है लूज मोशन। भाई देख लेना, जिसकी स्पीड एक दिन में डबल ट्रिपल चार बार हो जाए, आप समझ लेना कि जरूर ये केस आ गया होगा। Then आते हैं वोमिटिंग, इसके बाद आता है एब्डोमिनल पेन या स्टमक पेन आप कह सकते हो। Then headache है, लॉस ऑफ एपेटाइट। तो आप ये चीज ध्यान देना कि इस केस में ज़्यादातर अफेक्टेड बच्चे होते हैं, क्योंकि बच्चों को ये केयर नहीं होता कि क्या चीज़ साफ सुथरा है और क्या गंदा है, वो केयर नहीं करते, जबकि हम लोग केयर करते हैं। ये कहने की बात है, हम लोग केयर करते हैं। गोलगप्पे और समोसे पहले हम ही लोग लेते हैं, तो डायरिया का इन्विटेशन हम ही लोग लेके आते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, prevention एंड Control की तरफ। Prevention एंड Control क्या है बेटा, जब ये हो गया है तो रोकना क्या, मन लगा के और चार छह गोलगप्पे ऐंठ लो, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप शुद्ध पानी, वेजिटेबल साफ सुथरा अगर लोगे तो शायद रोका जा सकता है। चलते हैं इधर, water vegetable should not be contaminated with cyst. जैसे यहां पे लिखा गया है बेटा, should not be, should not be contaminated with cyst. जो ये सब्जी है, सब्जियां जो हरी सब्जियां देखते हो खेतों में उगाया जाता है, जो मिट्टी से अटैच होता है सरफेस से, पानी का जब भराव होगा तो ऑलरेडी फिकस पे क्या होगा, जियार्डिया, और ये उसके पत्ते पे लग गया और कोई लाया वैसे ही बिना धुले ले लिया तो क्या होगा, वो कंटेमिनेटेड है ना, और दूषित जल अगर कोई लेगा तो वहां से ये सिस्ट जाने वाला नहीं है और बॉडी में एंट्री कर जाएगा। इसलिए क्या करना चाहिए, ये हमने बोला ना कंटेमिनेटेड जो दूषित हो उसको डायरेक्टली सब्जी या पानी नहीं लेना चाहिए, शुड not be, ठीक, तो नहीं लेना चाहिए ऐसे चीज़ों को। फिर है नेक्स्ट पॉइंट पे बिफोर कुकिंग, यानी भोजन बनाने से पहले। यहाँ ध्यान देना, यहाँ पे शुड भी है, वहाँ शुड not be था, यहाँ शुड भी है। ग्रामर नहीं पढ़ रहे हो, इतना मत देखो, ये देखो। Before cooking vegetable should be washed properly, यानी सब्जी को पकाने से पहले यानी बनाने से पहले अच्छे से धुल देना चाहिए। क्लियर? तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बेटा। तो चलते हैं बेटा अगले पॉइंट पे, लेकिन इसके पहले ये बता दें कि बिना नीट और बिना एमबीबीएस के आप डॉक्टर बनने जा रहे हो, लेकिन अपने आप को डॉक्टर मत समझना। यहाँ पे इस मेडिसिन का यूज बिना फिजिशियन के आप नहीं कर सकते भाई, उनके सलाह से ही आपको लेना होगा या देना होगा किसी को तो देना, लेकिन ये मत समझना कि सच में हमने डॉक्टर ही बना दिया। लेकिन इतना तो बता रहे हैं कि हम डॉक्टर बना देंगे आपको बिना डिग्री के, बीएससी करके भी आप डिग्री लेने वाले हो डॉक्टर की। चलो तो यहाँ क्या है बेटा नेक्स्ट पॉइंट पे, avoid the contaminated food, water, fruit ETC, यानी हम लोगों को क्या करना चाहिए ऐसी स्थिति में, इससे बचने के लिए अवॉइड करना चाहिए, आई I mean mean, बचना चाहिए जो दूषित जल है, भोजन है, सब्जियां हैं, फल फूल हैं, इन चीज़ों के यूज से हमको बचना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है avoid the openly prepare fast food, यानी जो गोलगप्पे, समोसे, रसगुल्ले, लौंगलता, ये सारी चीज़ मार्केट में मिल रहे हैं ना, वो एकदम जाओ गपाक से उठाओ बिना धुले, हाँ धुल के खाओगे क्या, ऐसा कुछ नहीं। अगर वो ओपन है तो आपको उसे अवॉइड करना चाहिए। अगर वो ढका हुआ है या फिर साफ सुथरे ढंग से बना के एक दिन ढक के रखा गया है तो आप यूज कर सकते हो। ऐसा नहीं कि हम रोक रहे हैं आप उसको मत खाओ, खाओ, मन लगा के खाओ, तब तक खाओ जब तक इसके कुछ लक्षण ना दिख जाएं, क्योंकि दवा हमने बता दिया बेटा, आप ले सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, use of filter water generally. यहाँ पे करना क्या है कि आपने एक मूवी रन देखी होगी, वो बिस्लेरी वाला पानी आप भी यूज कर सकते हो उसी की तरह। तो चलते हैं वो उस वाटर की तरफ। तो आपको लेना कैसा है, फिल्टर वाटर आप यूज कर, किया करें जनरली, या फिर बॉयल वाटर आप यूज करें, क्योंकि ज़्यादातर जो हम लोगों के आसपास की पीने योग्य पानी है उसमें क्या है, आर्सेनिक पाया जाता है, या फिर हम पानी ला के रख दिए हैं वो दूषित हो गया डस्ट से, या इधर उधर से छींटे पानी के पड़ गए, गंदे पानी के छींटे, तो उसमें जियार्डिया हो सकता है, तो वो दूषित हो सकता है, इसलिए बॉयल करके पीना उचित होगा। या फिर आप वो रन मूवी में जो एक्टर है उससे बात करके वो वाटर मंगा के पी सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, use the salt water for washing of vegetable fruits. हमको करना क्या चाहिए, जो साग सब्जी है पहले बनाने के बाद उसे नहीं, पहले ही क्या करें कि उसको धुल दें, धुलने के बाद तब आप बनाएं और यूज करें। नेक्स्ट पॉइंट है, और धुलने के लिए बेटा एक चीज़ याद रखना कि साल्ट अगर आप यूज कर रहे हो तो क्या होता है कि जनरली देखा जाता है कि नमक के पानी से अगर हम धुलाई कर रहे हैं, समुद्र के पानी से मत धुल देना, लेने जाओगे समुद्र पता लगे सब्जी सूख जाएगी, तो आप नॉर्मल वाटर में नमक मिला के उससे धुलाई करोगे, सॉरी नॉर्मल वाटर में नमक मिला के धुलाई करो, उससे क्या होता है बैक्टीरिया वायरस या फिर वहाँ इंसेक्ट के कुछ एग्स हैं तो वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। ये करना चाहिए, जनरली सबको ही करना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप इससे बचने के लिए, आप ऑलरेडी बहुत सारे बैक्टीरिया वायरस से बचने के लिए इसका यूज कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, this process is called sterilization. Sterilization आप लोग बहुत अच्छे से बचपन से पढ़ते आ रहे हो, तो हमको जरा कमेंट बॉक्स में आप लोग जाएं और स्टरलाइजेशन क्या है वहां जरूर बताएं, ठीक है बेटा। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, use of insecticide in water bodies and other open areas. एक बात नहीं समझ में आई आपको, आ गई हो तो प्लीज रिप्लाई देना। रिप्लाई क्या दोगे हम बता रहे हैं। भाई आपके घर में पीने की पानी है, आप इंसेक्टिसाइड लाओ, उस बाल्टी में छिड़क के रख दो, देन सबको पिलाना। पता लगे डायरिया क्या, कोई बीमारी ही आसपास नहीं आने वाली है। गलती मत करना बेटा, ये सख्त सलाह है आप लोगों के लिए, ऐसा कुछ मत करना। पीने वाले पानी की बात यहाँ नहीं हो रही है बेटा। जो आसपास एरियाज में पानी एकत्रित होते हैं वहां पे इंसेक्टिसाइड या ऐसे केमिकल का छिड़काव करो जिससे वहां उसमें कीड़े मकोड़े ना पनपने पाएं या फिर ऐसे जियार्डिया ना पनपने पाएं। ये इंसेक्ट को रोकने के लिए है, जैसे मक्खी है, मच्छर है, गंदे पानी के पास रहते हैं या फिर जहाँ पे डंप एरिया होता है वहाँ रहते हैं, तो वो उठेंगे फिर जाएंगे फिकस के पास, वहाँ से उठाएंगे इस जियार्डिया को और लेके हमारे पास आएंगे। इसलिए क्या होता है उस वाटर बॉडीज यानी वैसी एरिया जहाँ थोड़ा सा क्या है नम प्लेस हो, वहाँ मक्खियाँ लगती हैं, उस जगह पे छिड़काव करो तो मक्खी मच्छर से बचे रहोगे, उस एरिया में नहीं रहेंगे, तो जियार्डिया को लाने वाला जो वेक्टर है वो नहीं रहेगा, तो जियार्डिया आने का चांस भी कम हो जाएगा। तो ये गलती मत करना कि पीने के पानी में आप लोग डॉक्टर बन जाओ और इंसेक्टिसाइड छिड़क दो, गलती से नहीं करना बेटा, क्योंकि वो एक पॉइजन है। इंसेक्टिसाइड कहाँ पे, जो आसपास गंदे जल होते हैं, जो समुचित जल इधर उधर बचे रहते हैं, वहां पे छिड़काव किया जाता है, जिससे कोई कीड़ा ना पनपने पाए, मक्खी मच्छर ये सब ना पनपने पाए। पीने वाले जल में कभी इसका यूज मत करना प्लीज। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, स्प्रेइंग ऑफ केरोसिन ऑयल। अपने घर के आसपास इधर उधर स्प्रे करना चाहिए केरोसिन ऑयल, और जहाँ पे पानी एकत्रित है उसमें केरोसिन ऑयल का स्प्रे करना चाहिए, जिससे मक्खी और मच्छर लगने का खतरा एकदम कम हो जाता है। घर में भी कभी स्प्रे कर दो या वॉश कर रहे हो तो थोड़ा सा कपड़े में मिट्टी का तेल, मिट्टी का तेल जिसको केरोसिन, बहुत सारे, हाँ सॉरी, बहुत सारे बच्चे पूछे भी थे कमेंट में केरोसिन ऑयल क्या है, तो वही मिट्टी का तेल जो नॉर्मली पहले मिला करता था गांव में, अब तो शायद बंद हो गया होगा।
तो वो चीज़ उसे ही केरोसिन ऑयल बोला जाता है। उससे अगर घर के एक बार धुलाई करने के बाद उसको स्प्रे कर दे रहे हो घर में तो मक्खी नहीं लगती है बेटा। तो जिससे अगर मक्खी नहीं लगेगी तो यहाँ पे जियार्डिया को लाने वाला जो एजेंट है वो नहीं रहेगा, तो जियार्डिया आएगा नहीं। देन हम बात करेंगे नेक्स्ट पॉइंट की बच्चा, ट्रीटमेंट। भाई अब डॉक्टर बनने का समय आ गया भाई, सारी चीज़ें अब हम देख लिए, जरा डॉक्टर भी बन जाएं, कितने रोगियों को मार सकते हैं, मतलब बचा सकते हैं। चलते हैं, हाँ मार ही सकते हो आप लोग, अभी बचा नहीं सकते तो कोशिश मत करना ज़्यादा। जियार्डिया काजेज इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन, ये आई लिखे हैं, दो तीन बार लिख दिए क्योंकि इन्फेक्शन आपको क्लियर हो जाए, आप लोगों को मालूम नहीं चलता इन्फेक्शन है कितना खतरनाक, किस चीज़ से है, इसलिए दो तीन बार आई कर दिए कि इन्फेक्शन को रिपीट कर लो। जियार्डिया काजेज इंटेस्टाइनल यानी आंत में ये इन्फेक्शन पैदा कर देता है। As a result intestinal disorder takes place, और होता क्या है कि इंटेस्टाइन में बीमारियां उत्पन्न होने लगती हैं, जो डायरिया है, लूज मोशन है, वोमिट है, एब्डोमिनल पेन है, स्टमक पेन है, हेडेक है, एपेटाइट है, सारी चीज़ें हमने बोल दी थी। फॉर द ट्रीटमेंट यानी इसके इलाज के लिए क्या करते हैं, किसके, giardiasis के इलाज के लिए क्या करते हैं, नंबर ऑफ मेडिसिन, एनओ का मतलब नंबर, नंबर ऑफ मेडिसिन, बहुत सारे मेडिसिन अवेलेबल होते हैं इन केमिस्ट यानी दुकान पे, जो मेडिकल आसपास होंगे वहाँ पे उपलब्ध होते हैं। That is Norflox T Z tinidazole, T Z एक फार्मूला होता है नॉरफ्लॉक्स टी जेड टिंडाजोल, जिसको बहुत तेजी से लूज मोशन होता हो उसे हाफ टैबलेट दे दो तो Control में हो जाता है, लेकिन बिना डॉक्टर के परमिशन के नहीं देना चाहिए बेटा। नेक्स्ट है नॉरफ्लॉक्स प्लेन, प्लेन भी आप नॉर्मली दे सकते हो। देन है क्लोरोक्विन, एटेबिन, एटेब्रिन, ईटीसी, ये सब मेडिसिन क्या है, आर क्वाइट इफेक्टिव, यानी कुछ हद तक इस बीमारी के इलाज के लिए इफेक्टिव होते हैं। For the treatment of affected person, यानी जिस पर्सन को ये बीमारी हो चुकी है। आई होप आप लोगों को ये सारे प्रॉब्लम और ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो हम बता दें कि आज ये चैप्टर बेटा समाप्त हो गया। अब हम नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट चैप्टर की तरफ चलेंगे या नेक्स्ट यूनिट की तरफ। और आप प्लीज़ जितना प्लेलिस्ट में इसके पहले हमने पढ़ा है, वीडियो पढ़ा है, एक एक करके हमने प्लेलिस्ट अलग अलग रखा है, हर यूनिट, एक यूनिट की हर पॉइंट हर टॉपिक अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसको देखें, उससे नोट्स बनाएं बेटा, और दो चार बार रिपीट करके देखें। पहले ऑनलाइन देखें, देन उसके बाद उसे अपलोड कर ले, फिर देखें। नहीं अपलोड करने का चांस है तो ऑनलाइन ही दो तीन बार आप देखिए, जरूर देखिए और नोट्स कंप्लीट करते रहिए। और हम पेपर आपका जरूर कंप्लीट करेंगे, कुछ कारणवश नहीं हो पा रहा है डेली वीडियो, लेकिन हम दे रहे हैं, लगभग डेली ही जा रहा है। नोटिफिकेशन हो सकता है आपको लेट पहुंच रहा हो, लेकिन हमारे उम्मीद से हम डेली दे रहे हैं और आपके पास पहुंच रहा है बेटा। आप लोग मैटर को डेली पॉइंट आउट करो, और चलते हैं, आप लोग सब्सक्राइब जरूर करिए, अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक का बटन दबा दें और कमेंट बॉक्स में जो क्वेश्चन किया उसका आंसर दें। Thank you for watching my video.